हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल study IQ premium में। आशा करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी एग्जाम की तैयारी में लगे हुए होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम देखने वाले हैं भारतीय रेल से संबंधित सभी महत्वपूर्ण जीके के क्वेश्चन जो बनते हैं। सभी एग्जामों में आपने देखा होगा, किसी भी किसी भी किसी ना किसी एग्जाम में आपके एक से दो क्वेश्चन यहाँ से आपके ज़रूर बनते हैं, जो कि आपके भारतीय रेल से संबंधित जो जीके के क्वेश्चन आपके बनते हैं। तो सभी जीके के क्वेश्चन जो भी बनते हैं आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखें, यहाँ से आपके एक से दो क्वेश्चन आपको कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। तो आप सभी क्वेश्चनों को एक बार ज़रूर देख लें, क्योंकि ये जो क्वेश्चन हम लेके आए हैं एक भी क्वेश्चन हमने नहीं छोड़ा है भारतीय रेल से, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सभी हमने इसमें कवर किए हैं। तो आपने Telegram channel join नहीं किया है तो Telegram channel join कर लें, और जो भी फ्रेंड्स नए आए हैं वो चैनल को लाइक और subscribe जरूर कर लें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। देखिए, पहला है आपका भारतीय रेल व्यवस्था विश्व में कौन सा स्थान रखती है। तो आप बताएंगे कि भारतीय रेल व्यवस्था विश्व में कौन सा स्थान रखती है। देखिए, इसका राइट आंसर होगा चौथा स्थान। तो पहले स्थान पर कौन है देखेंगे, अमेरिका, रूस, चीन और भारत, ठीक है। अमेरिका, रूस और चीन के बाद भारत आपका चौथे स्थान पर आता है रेल व्यवस्था में, ठीक है। सबसे जो ज़्यादा है अमेरिका की फर्स्ट नंबर पर आती है, ठीक है। ध्यान रखेंगे आप, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। फर्स्ट और भारत का स्थान आप ज़रूर ध्यान रखेंगे, ठीक है। इसमें आप फर्स्ट ज़रूर ध्यान रखेंगे और लास्ट का जो भारत का है वो ज़रूर ध्यान रखेंगे, ठीक है, चौथे नंबर का। चलेंगे आगे की तरफ, ये NTPC में अब की बार पूछा गया था एग्जाम में। चलेंगे आगे की तरफ। देखिए अगला है, भारतीय रेल की कुल लंबाई कितनी है। तो आप बताएंगे कि भारतीय रेल की जो पटरियों की लंबाई है कुल कितनी है इस बार, इस वक्त। तो देखिए इसकी राइट आंसर होगा ऑप्शन उनहत्तर हज़ार एक सौ बयासी किलोमीटर, ठीक है। ध्यान रखेंगे उनहत्तर हज़ार एक सौ बयासी किलोमीटर जो है भारतीय रेल की कुल पटरी की लंबाई है इस वक्त, ठीक है। इतने किलोमीटर बिछी हुई है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला है, भारत में सर्वप्रथम रेल की शुरुआत कब की गई थी। देखिए यहाँ पे हम सारे फैक्ट लेके आए हैं जो कि आपके इससे क्वेश्चन से जो भी जितने भी फैक्ट बनते हैं सभी को हमने कवर कर लिया है इस एक ही क्वेश्चन में, ठीक है। ध्यान रखेंगे, ऐसे क्वेश्चन हमने कई लिए हैं इसमें। तो देखेंगे भारत में सर्वप्रथम रेल की शुरुआत कब हुई थी। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा सन सोलह सौ अप्रैल सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन में भारतीय रेल की शुरुआत हुई थी, ठीक है। और ये किसके शासनकाल में हुई थी? लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में, ध्यान रखेंगे। और मुंबई से थाने तक ये ट्रेन चली थी और 34 किलोमीटर की दूरी इसने तय की थी। यहाँ से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन फ्रेंड्स बनते हैं, क्योंकि ये, ये ज़रूर आप ध्यान रख लें इस क्वेश्चन में जो भी हम फैक्ट बता रहे हैं, ठीक है। जिसका नाम था ब्लैक ब्यूटी, ठीक है फ्रेंड्स। जो ट्रेन चली थी सबसे पहले 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में भारत में, और वो चली थी मुंबई से थाने तक। इसने की थी चौंतीस चौंतीस किलोमीटर की लंबाई दूरी तय, और ये इसका नाम था ब्लैक ब्यूटी, ठीक है। और लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में ये चली थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे आगे की तरफ।
देखिए अगला है, देश में सबसे पहली विद्युत रेल कब चली थी? जो बिजली की रेल थी देश में कब चली गई थी? तो देखेंगे कब चलाई गई थी। ऑप्शन राइट आंसर होगा। देखिए इससे संबंधित हम क्विज भी लेंगे, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं और इस वीडियो को जा करके और तब क्विज दें, तो आपको बड़ा ही मज़ा आएगा क्विज को अटेंड करने में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 3 फरवरी 1925 को विद्युत रेल को संचालन किया गया था भारत में, ठीक है। और कहाँ पे किया गया था? ये मुंबई से कुर्ला के बीच चली थी, ठीक है। और ये ट्रेन का नाम था डेक्कन क्वीन, ठीक है। जो भारतीय रेल थी, जो विद्युत रेल थी, इसका नाम था डेक्कन क्वीन और ये चली थी 3 फरवरी 1925 को मुंबई से कुर्ला के बीच, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे आगे की तरफ, अगला क्वेश्चन लेंगे। देखिए अगला है, भारतीय रेलवे एक्ट कब लागू हुआ था? जो भारतीय रेलवे एक्ट है कब लागू हुआ था? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 1890 में, ध्यान रखेंगे। चलेंगे आगे की तरफ। अगला है, भारत का सबसे बड़ा नियोक्ता संस्थान है। जो भारत का सबसे बड़ा नियोक्ता संस्थान है कौन सा है? तो इसका राइट आंसर होगा भारतीय रेल। तो ठीक है, ध्यान रखेंगे आप, भारत का नियोक्ता संस्थान कौन है? भारतीय रेल। आगे की तरफ चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा मार्च 1905 ईस्वी में लॉर्ड कर्जन के समय में भारतीय रेल की स्थापना की गई थी। सॉरी, भारतीय रेल बोर्ड की स्थापना की गई थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप, 1905 में मार्च में लॉर्ड कर्जन के समय में, ठीक है। चलेंगे आगे की तरफ। अगला है आपका, भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो देखेंगे राइट आंसर, इसका राइट आंसर होगा 1950 में, जो कि 1950 में आपके राष्ट्रीयकरण हुआ था भारतीय रेल का। अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, देश की पहली मेट्रो रेल कब और कहाँ चली थी? तो देखेंगे कब और कहाँ चली थी देश की पहली मेट्रो ट्रेन। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को। तो ये कोलकाता में चली थी, दमदम से टॉलीगंज स्टेशन तक, ठीक है, ध्यान रखेंगे कहाँ कहाँ से ये चली थी और कब इसकी चलने की जो प्रारंभ की गई थी 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को की गई थी और कहाँ पे? कोलकाता में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला है आपका आईआरसीटीसी का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका पूर्ण रूप देखेंगे, अलग-अलग भी इसका नाम आप जरूर ध्यान रखेंगे, आई का, आर का, सी टी, सी का और टी का और सी का, ठीक है, ध्यान रखेंगे, इनके अलग-अलग भी आपके पूछ लिए जाते हैं नाम, ठीक है। देखिए इसका राइट आंसर है Indian railway catering and tourism corporation, ठीक है, आप ज़रूर ध्यान रखेंगे इसकी full form, Indian railway catering and tourism corporation, ठीक है, आईआरसीटीसी की ये पूर्ण रूप हो जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे की तरफ चलेंगे। देखिए अगला है, देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी का नाम बताएंगे। देखिए इसका राइट आंसर होगा विवेक एक्सप्रेस। जो आपकी विवेक एक्सप्रेस है ये देश में सबसे लंबी दूरी तय करती है, ठीक है। और इसकी दूरी देखेंगे जो डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक ये जाती है और बयालीस सौ छियासी किलोमीटर दूरी ये लगभग तय करती है, ठीक है। ध्यान रखेंगे कितनी तय करती है, बयालीस सौ छियासी किलोमीटर, और डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक ये जाती है और इसका नाम है विवेक एक्सप्रेस, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला है आपका भारत की सबसे लंबी ट्रेन है, तो कौन सी है? देखिए इसका राइट आंसर होगा शेषनाग रेल, ठीक है। भारत की जो सबसे लंबी ट्रेन है ये है शेषनाग, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से हम एक भी क्वेश्चन आपका छूटने नहीं देंगे। अगर आपको एग्जाम से रेल से संबंधित कोई भी जीके क्वेश्चन आता है तो यहाँ से आपको वो ज़रूर बनेगा, ठीक है। यहाँ से एक दो नंबर आपका पक्का हो जाएगा अगर आप इस वीडियो को अंत तक देखते हैं और बढ़िया तरह से एक दो बार देख लेते हैं जो क्वेश्चन आपको रट जाए, ठीक है। ध्यान रहे। चलेंगे आगे की तरफ, चैनल को subscribe जरूर कर लें। अगला है देखिए भारतीय रेल बजट आम बजट से कब अलग किया गया था? तो देखेंगे कब अलग किया गया था। तो देखिए 1924 और 1925 में एकवर्थ समिति के सुझाव पर इसे अलग किया गया था, ठीक है। ध्यान रखेंगे किस समिति के द्वारा, एकवर्थ समिति के सुझाव के द्वारा 1924-25 में इसको अलग किया गया था आम बजट से, ठीक है, भारतीय रेल बजट को, ठीक है। आगे देखेंगे अगला फैक्ट है इसमें, तथा 2017 में इसे पुनः सामान्य बजट में शामिल कर दिया गया है, ठीक है। ये भी आप ध्यान रखेंगे कि कब ये इसे अलग किया गया था और किस समिति के द्वारा, एकवर्थ समिति के द्वारा 1924-25 में इसे अलग किया गया था और दोबारा इसे शामिल कर लिया गया है 2017 में पुनः आम बजट में, ठीक है। ध्यान रखेंगे। चलेंगे आगे की तरफ, कितने क्वेश्चन आपके यहाँ से क्लियर हो गए। देखिए फ्रेंड्स ये थोड़ा कट गया है यहाँ पे क्वेश्चन। तो भारत में ये पूछ रहा है, तो भारत में बजट को जो पेश किया था, भारतीय रेल के बजट को जो पेश किया गया था, तो पहले ये किसने किया था? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा जॉन मैथई। जो जॉन मैथई थे उन्होंने भारतीय रेल बजट को सबसे पहले पेश किया था, ध्यान रखेंगे। इसका राइट आंसर होगा जॉन मैथई, ठीक है। चलेंगे आगे की तरफ। देखिए अगला है भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? जो भारत का रेलवे प्लेटफॉर्म है ये कौन सा है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा गोरखपुर, जो कि आपके उत्तर प्रदेश में पड़ता है। ये भारत का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है, ध्यान रखेंगे। आगे की तरफ चलेंगे। देखिए अगला है भारत रेल की सबसे लंबी रेलवे सुरंग कौन सी है? तो भारत रेलवे जो सबसे लंबी सुरंग है वो कौन सी है और क्या नाम है उसका? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा पीर पंजाल या बनिहाल रेल सुरंग। ये दोनों ही नाम इसके आप ले सकते हैं। अगर ऑप्शन में पीर पंजाल मिले या बनिहाल रेल सुरंग मिले तो आप दोनों में से कोई सा भी लगा सकते हैं, ठीक है। अगला है जम्मू कश्मीर में ये पड़ती है और इसकी लंबाई है ग्यारह point two one five kilometre, ठीक है। ध्यान रखेंगे ये जो पड़ती है जम्मू कश्मीर में और इसकी लंबाई है ग्यारह point two five one five kilometre, ठीक है। ध्यान रखेंगे पीर पंजाल बनिहाल रेल सुरंग, ये दोनों ही नाम से आपकी जानी जाती है।
चलेंगे आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा railway यार्ड कौन सा है? तो देखिए ऑप्शन देखेंगे, दीनदयाल उपाध्याय, इसका नाम है, पुराना नाम मुगल सराय, ठीक है। राइट आंसर होगा इसका दीनदयाल उपाध्याय, पुराना नाम है मुगल सराय। जरूर ध्यान रखेंगे, जो आपका railway यार्ड है भारत का सबसे पहला यह है दीनदयाल उपाध्याय और पुराना नाम है मुगल सराय। चलेंगे आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय रेल संग्रहालय और क्षेत्र रेल संग्रहालय कहाँ स्थित है? ये दोनों ही संग्रहालय आपसे पूछ लिए गए हैं, तो कहाँ पे हैं, इसका राइट आंसर देखेंगे। देखिए क्रमशः यहाँ पे दिए गए हैं। जो आपका राष्ट्रीय रेल संग्रहालय है ये आपका नई दिल्ली में है और जो आपका क्षेत्रीय रेल संग्रहालय है ये आपका मैसूर में है, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, आप जरूर ध्यान रखेंगे। जो आपका राष्ट्रीय रेल संग्रहालय ये नई दिल्ली में है और क्षेत्रीय रेल संग्रहालय मैसूर में है, ठीक है। चलेंगे आगे की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, railway द्वारा भर्ती करने हेतु कितने बोर्ड बनाए गए हैं? तो कितने बोर्ड बनाए गए हैं, इसका राइट आंसर होगा 21 बोर्ड। जो आपकी भर्ती बोर्ड बनाए गए हैं railway द्वारा ये 21 बोर्ड हैं, ठीक है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है आपका, भारतीय रेल को कितने जोन में विभाजित किया गया है? जो आपकी भारतीय रेल है इसको कितने जोनों में विभाजित किया गया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन 18, ठीक है, ध्यान रखेंगे 18 जो है इसका राइट आंसर होगा। अगला देखेंगे, भारतीय railway की प्रतीक लोगो में कितने सितारे हैं? जो आपका लोगो है भारतीय रेल का उसमें कितने सितारे लगे हुए हैं? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 17, ठीक है, ध्यान रखेंगे जो 17 सितारे हैं इस भारतीय railway के लोगों में लगे हुए हैं। आगे की तरफ चलेंगे। अगला है, भारत में सिर्फ महिलाओं के लिए एकमात्र ट्रेन कहाँ चलती है? तो कहाँ पे चलती है? जो कि सिर्फ महिलाओं के लिए ही एकमात्र ट्रेन चलती है भारत में, ठीक है। तो ये है चर्च गेट से बोरीवली तक, जो कि आपके मुंबई में चलती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। ये एकमात्र ट्रेन है भारत की जो कि एक महिलाओं के लिए स्पेशल ये चलती है, ठीक है। चर्च गेट से बोरीवली तक ये मुंबई में ये चलती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल इंटीग्रल कोच फैक्ट्री कहाँ स्थित है? तो कहाँ पे स्थित है भारतीय रेल इंटीग्रल कोच फैक्ट्री? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा पेरम्बूर में, तमिलनाडु, जो कि तमिलनाडु में पड़ता है पेरम्बूर, वहाँ पे ये स्थित है। स्विट्जरलैंड मॉडल पर आधारित है, ठीक है, ध्यान रखेंगे किस पर आधारित है, स्विट्जरलैंड के मॉडल पर, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला है, railway स्टॉक कॉलेज कहाँ स्थित है? तो कहाँ पे स्थित है ये? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा बड़ौदा। जो आपका railway स्टॉक कॉलेज कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर होगा बड़ौदा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला है, भारतीय railway में आमदनी का बड़ा जरिया है। तो क्या है भारत में भारतीय रेल की आमदनी का बड़ा जरिया? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा railway माल भाड़ा। जो माल भाड़ा कोयला वगैरह जाता है, माल जो ले जाती हैं मालगाड़ियाँ, उनसे इनको आमदनी ज़्यादा होती है, ठीक है। चलेंगे आगे की तरफ। भारतीय रेल के ब्रांड गेज की लंबाई कितनी होती है? कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका राइट आंसर होगा 5 फीट से 6 इंच के बीच, और अगर आप मीटर में देखेंगे तो 1.676 मीटर, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
पाँच फीट छः इंच वैसे होगी। अगर आप मीटर में देखेंगे तो one point six seven six metre, ठीक है, ध्यान रखेंगे ब्रांड गेज की ये लंबाई होती है। चलेंगे आगे की तरफ। अगला है भारतीय रेल के नैरो, सॉरी फ्रेंड्स ये गीत लिख गया है, गेज की लंबाई कितनी होती है? जो आपका नैरो गेज होता है उसकी लंबाई कितनी होती है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन 2.6 फीट, और अगर आप मीटर में देखेंगे तो 0.762 मीटर, ठीक है, ध्यान रखेंगे आप इन आंकड़ों को, आप जरूर ध्यान रखेंगे, नैरो गेज और <coughs> ब्रांड गेज जो है, ठीक है, सॉरी फ्रेंड्स। देखिए अगला है आपका railway डिब्बे निर्माण केंद्र कहाँ स्थित है? देखिए railway डिब्बे निर्माण केंद्र जो कहाँ स्थित है, देखेंगे कहाँ कहाँ पे स्थित हैं। देखिए अलग अलग ये फैक्ट्रियों के नाम दिए गए हैं। तो देखिए railway डिब्बे का जो कारखाना है ये आपका रेल कोच फैक्ट्री आपकी कपूरथला पंजाब में है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और भी हमने फैक्ट दे रखे हैं इसमें थोड़े, उनको भी देखेंगे। तो रेलवे कोच फैक्ट्री जो है आपकी कपूरथला में है, पंजाब में, ठीक है। और दूसरा है व्हील की, ठीक है, जो आपके पहिए जो होते हैं और एक्सल जो होते हैं, इसकी आपकी जो प्लांट है ये बेंगलुरु में है और ये है कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक राज्य में। अगला है इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो आपकी पेरुम्बुर में है, तमिलनाडु में, ठीक है, अभी जो मैंने बताया था क्वेश्चन में। तो चलिए आगे की तरफ चलेंगे। यहाँ अपने आपसे तीन क्वेश्चन हमने क्लियर कर दिए हैं, इनको ज़रूर ध्यान रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। देखिए अगला है <clears throat> सॉरी, railway सुरक्षा बल सीआरपीएफ का गठन कब किया गया था? जो आपकी railway सुरक्षा बल है सीआरपीएफ का गठन कब किया गया था? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा अठारह सौ बयासी में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। अगला है स्वतंत्र भारत की प्रथम रेल मंत्री कौन थी? तो इसका राइट आंसर होगा जॉन मैथई, जो स्वतंत्र भारत की प्रथम रेल मंत्री थी, ठीक है। चलेंगे आगे की तरफ, इनके ही द्वारा आपका पहला भारतीय रेल बजट जारी किया गया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, देश की पहली महिला रेल मंत्री कौन थी? तो कौन थी भारत की पहली महिला रेल मंत्री जो ये थी? तो इसका राइट आंसर होगा ममता बनर्जी, जो कि अभी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। तो ये थी आपकी भारतीय रेल की पहली आ, रेल मंत्री, ठीक है, ममता बनर्जी। चलेंगे आगे की तरफ। अगला है आपका भारत की सबसे तेज चलने वाली रेलगाड़ी का नाम है, तो कौन सी है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा वंदे भारत, और इसका शॉर्ट नाम है ट्रेन 18, ठीक है, ट्रेन 18 भी इसे कहा जाता है, वैसे इसे वंदे भारत भी एक्सप्रेस इसे कहा जाता है। देखिए इसका संचालन कब हुआ था? दिल्ली से वाराणसी के बीच ये चलती है और 15 फरवरी 2019 को इसका संचालन हुआ था। ये क्वेश्चन जो है आपका आ, पूछा गया था यूपी कांस्टेबल में, ठीक है, जो ये तभी एग्जाम हुआ था दो दो हज़ार उन्नीस के लगभग में, ठीक है, तब ये पूछा गया था। तो वंदे भारत एक्सप्रेस इसका नाम है और ट्रेन एट्टीन भी इसे कहते हैं, और दिल्ली से वाराणसी के एक बीच चलती है और 15 फरवरी 2019 को इसकी शुरुआत की गई थी और ये सबसे तेज़ चलने वाली रेलगाड़ी है, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
आगे है, सर्वप्रथम राजधानी एक्सप्रेस कब और कहाँ चली गई थी? तो देखिए इसका राइट आंसर है 1 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को दिल्ली और हावड़ा के बीच चली थी आपकी राजधानी एक्सप्रेस 1 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर को, ठीक है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला है, कोंकण रेलवे परियोजना किन राज्यों को आपस में जोड़ जोड़ती है? जो आपकी कोंकण रेलवे परियोजना है ये किन राज्यों को जोड़ती है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, इन सभी को ये जोड़ती है तीनों राज्यों को। और ये कहाँ से कहाँ तक चलती है? देखिए रोहा जो आपकी महाराष्ट्र में पड़ता है वहाँ से मंगलूर कर्नाटक तक ये जाती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। लास्ट और ये फर्स्ट स्टेशन आपके हैं इसके। और ये किन किन राज्यों से गुजरती है? महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक। चलेंगे आगे की तरफ। भारत वातानुकूल रेलगाड़ी कब कहाँ चली थी? जो एसी रेलगाड़ी थी कब और कहाँ चली थी? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 1936 में बम्बई और बड़ौदा के बीच पहली वातानुकूल एसी रेलगाड़ी आपकी चली थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे 1936 में बड़ौदा और बम्बई के बीच, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे आगे की तरफ। देखिए अगला है, रेल कर्मचारी बीमा योजना तथा रेल बीमा योजना कब लागू की गई थी? तो देखिए क्रमशः इसमें दे रखे हैं आंसर, इसका राइट आंसर होगा 1977 को आपकी रेल कर्मचारी बीमा योजना शुरू की गई थी और जो आपकी रेल बीमा योजना है ये उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू की गई थी। ध्यान रखेंगे आप, आराम से क्वेश्चन को पढ़ेंगे और देखेंगे, ठीक है। चलेंगे आगे की तरफ। अगला है, किस रेलवे जोन को ब्लू चिप के नाम से जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा दक्षिण पूर्वी रेलवे जोन। जो दक्षिण पूर्वी रेलवे जोन है इसको ब्लू चिप के नाम से जाना जाता है, ठीक है। आगे की तरफ चलेंगे। देश का सबसे लंबा रेल सड़क पुल कौन सा है? तो देखेंगे कौन सा है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा बोगीबील पुल, ठीक है। बोगीबील जो पुल है ये आसाम से अरुण अरुणाचल प्रदेश को जोड़ता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे किसको जोड़ता है? आसाम से अरुणाचल प्रदेश को। और इसका नाम है बोगीबील पुल, जो कि भारत का सबसे लंबा सड़क पुल है, ठीक है, जो कि रेलवे सड़क पुल है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे देखेंगे, देखिए अगला है प्रमुख रेलवे जोन <clears throat> के मुख्यालय। तो देखेंगे कहाँ कहाँ पे इनके मुख्यालय हैं, महत्वपूर्ण हमने लिए हैं। देखिए उत्तरी रेलवे का है आपका नई दिल्ली में, उत्तरी मध्य रेलवे का है आपका इलाहाबाद में, और पूर्वी रेलवे का है आपका कोलकाता में, और दक्षिणी रेलवे का मुख्यालय आपका चेन्नई में, और दक्षिण पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय आपका हुबली में, ठीक है। ध्यान जरूर रखेंगे आप इनको, जो भी हमने आपके दिए हैं ये एग्जाम के दृष्टि से दिए हैं, पूछे गए क्वेश्चन है ये, कई बार पूछे गए हैं दोहरा दोहरा कर, ठीक है। और अगला है उत्तर पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय जो है आपका जयपुर में, ठीक है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला है किस रेलवे जोन की लंबाई सबसे अधिक तथा किसकी सबसे कम है? तो देखेंगे राइट आंसर। देखिए क्रम से इसमें दे रखे हैं जो सबसे लंबाई है जोन की तो वह है उत्तरी रेलवे जोन, जो कि लंबाई सबसे अधिक है और सबसे कम है जिसकी, उसका नाम है पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे जोन, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे किस किस की लंबाई सबसे अधिक है जोन की और किसकी सबसे कम है, ठीक है। पूर्वोत्तर सीमांत की सबसे कम है और उत्तरी रेलवे की सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अगला है भारत के प्रथम महिला रेल ड्राइवर कौन थी? तो कौन थी भारत की प्रथम रेल महिला ड्राइवर? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा सुरेखा यादव, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला है आपका भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी ट्रेन चलती है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा समझौता एक्सप्रेस, जो भारत और पाकिस्तान के बीच चलती है। अगला है भारत और बांग्लादेश के बीच कौन सी ट्रेन चलती है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा मैत्री एक्सप्रेस, जो भारत और बांग्लादेश के बीच चलती है। चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। देश का सबसे पुराना भाप इंजन कौन सा है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा फेरी क्वीन। निर्माण इसका हुआ था 1855 में, ठीक है, ध्यान रखेंगे। देश का पुराना भाप इंजन है फेरी क्वीन, निर्माण 1855। अगला है मेट्रो मैन के नाम से किसे जाना जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा श्रीधरन को, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रेलवे का पितामह किसे कहा जाता है? तो जॉर्ज स्टेफेंसन को रेलवे का पितामह कहा जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सी नाइन थर्ड डिब्बे में कुल कितने बर्थ होते हैं? जो आपके सी नाइन होते हैं, मतलब जो एसी कोच होता है थर्ड, उसमें डिब्बे में कुल कितने बर्थ होते हैं, कितने <clears throat> बैठने की सीटें होती हैं? तो देखिए बहत्तर से अठहत्तर इसमें पाई जाती हैं, बहत्तर भी होती हैं और किसी किसी में अठहत्तर भी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे की तरफ चलेंगे, भारत में भारत में चली पहली किसान रेल कब चलाई गई थी? सॉरी फ्रेंड्स, इसका आपको आंसर है भारत की पहली किसान रेल कब चली थी? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 7 अगस्त 2020 को देवलाली, जो कि नासिक महाराष्ट्र में पड़ता है, यहाँ से दानापुर बिहार तक ये चली थी, ठीक है। कब चली थी किसान रेल? 7 अगस्त 2020 को ये पहली बार चलाई गई थी। ध्यान जरूर रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया है कई बार करंट के एग्जामों में। देवलाली नासिक महाराष्ट्र में ये पड़ता है और दानापुर बिहार तक ये चली थी। अगला देखेंगे, राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे क्रॉसिंग से मुक्त करने के लिए कौन सी योजना और कब चलाई गई थी? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 4 मार्च 2016 को सेतु भारत योजना चलाई गई थी, जो कि आपके फ्लाईओवर बन रहे हैं लगातार, आपके जो सड़कों पर फ्लाईओवर बन रहे हैं, जहाँ पे रेलवे क्रॉसिंग है तो वहाँ पे फ्लाईओवरों का जो काम चल रहा है, तो इसी योजना के तहत वो चला था, ठीक है। कौन सी? सेतु भारत योजना, जो आपकी 4 मार्च 2016 को शुरू की गई थी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलेंगे आगे की तरफ। देखिए अगला है, पहली वातानुकूलित डबल डेकर ट्रेन कब और कहाँ चली थी? जो डबल डेकर ट्रेन है, जो डबल डिब्बे होते हैं जिसके, तो जो एसी की गाड़ी थी वो कब चली थी? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 1 अक्टूबर 2011 को हावड़ा से धनबाद तक, ठीक है, ये यहाँ से यहाँ तक चली थी 1 अक्टूबर 2011 को, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगला है, विश्व में प्रथम रेल कब और कहाँ चली थी? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा 27 दिसंबर 1825 को स्टॉकटन से डार्लिंगटन तक इंग्लैंड। ठीक है, ये इंग्लैंड के शहर है जो कि आपकी विश्व की प्रथम रेल यहाँ पे चली थी 27 दिसंबर 1825 को। ठीक है, सबसे पहले जो ट्रेन चली थी 27 दिसंबर 1825 को आपके इंग्लैंड में चली थी। ठीक है, स्टेशन आपके दे रखे हैं, इनको ध्यान रखेंगे। अगला है, विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग कौन सा है? तो देखेंगे कौन सा है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा ट्रांस साइबेरियन, जो आपका रूस में पड़ता है, ये विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला है, विश्व की सबसे बड़ी रेल सुरंग कौन सी है? तो देखेंगे कौन सी है। तो देखिए इसका राइट आंसर होगा सीकन, जो आपकी जापान में है। ठीक है, ध्यान रखेंगे कहाँ पे विश्व की सबसे लंबी रेल सुरंग, जापान में, इसका नाम है सीकन। अगला है, विश्व में पहली मेट्रो रेल कब और कहाँ चली थी? तो देखेंगे कहाँ चली थी, 10 जनवरी 1863 में लंदन में ये चली थी। ठीक है, ध्यान रखेंगे विश्व की जो पहली मेट्रो ट्रेन चली थी दस दस जनवरी 1863 में ये चली थी लंदन में। ठीक है, तो ठीक है फ्रेंड्स, यही थे आज के हमारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो कि आपके ट्रेन से बनते हैं। आशा करता हूँ सभी क्वेश्चन हमने कवर करा दिए होंगे। यहाँ से आपका एक भी क्वेश्चन शायद बच के नहीं जाएगा अगर आपके ट्रेन से पूछे जाते हैं क्वेश्चन जीके से। तो आप ज़रूर इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हाँ, चैनल को लाइक ज़रूर और subscribe ज़रूर करें फ्रेंड्स, और Telegram चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ओके, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.